हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल STUDYWITHSAVI पर। मैं हूं सविता। दोस्तों आज हमारी क्लास होगी B.Ed 2nd year की, जिसमें पेपर फर्स्ट शैक्षिक प्रशासन प्रबंधन एवं पर्यावरणीय शिक्षा का हम एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं। देखिए आज हमारा टॉपिक होगा क्या, कक्षा कक्ष प्रबंधन यानी कि Classroom management क्या होता है, इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। इसके पहले हमने पेपर फर्स्ट की कई सारी क्लासेस आपको प्रोवाइड करवाई हैं, कई सारे टॉपिक कंप्लीट हो चुके हैं। तो आपने अगर अब तक उन सारी क्लासेस को नहीं देखी है, चाहे पेपर फर्स्ट की हो, पेपर सेकंड, पेपर थर्ड, इन सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी मेरे ही चैनल पर। आप प्लेलिस्ट चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए आज की ये क्लास स्टार्ट करते हैं। जानेंगे कक्षा कक्ष प्रबंधन क्या होता है, Classroom management के बारे में, इसकी परिभाषा, अर्थ, आयाम है इसके कुछ, यानी कि कक्षा कक्ष प्रबंधन के आयाम के बारे में जानेंगे, प्रकार एवं नीतियों के बारे में। तो इतनी सारी डिटेल, बहुत ही डिटेल में इस टॉपिक को इस क्लास में कवर करने वाले हैं। देखिए कक्षा कक्ष प्रबंधन का अर्थ जानने से पहले हमें ये जानना बेहद ज़रूरी है कि कक्षा कक्ष क्या होता है, यानी कि बहुत ही अच्छे से ये जानो पहले कि Classroom क्या है। जब हम Classroom ही नहीं जानेंगे तब Classroom management जानने का क्या मतलब है। तो इसलिए सबसे पहले कक्षा कक्ष प्रबंधन के पहले हम जानें कि कक्षा कक्ष का अर्थ क्या होता है। तो देखिए कक्षा कक्ष का अर्थ यानी कि मीनिंग ऑफ Classroom के बारे में यहाँ पर कई सारे विद्वानों ने अपने मत रखे हैं। विद्वानों के मत के अनुसार हम जानेंगे कि कक्षा कक्ष का अर्थ क्या होता है। तो देखिए होमन एक मनोवैज्ञानिक हैं, इन्होंने कहा है कि कक्षा कक्ष एक ऐसा स्थान है जहाँ पर विभिन्न प्रकार की गतिविधियाँ चलती हैं, जहाँ पर पारस्परिक क्रिया होती है, सामाजिक परिस्थितियों को बेहतर बनाया जाता है और निर्देशात्मक स्थितियों में नियम बनाए जाते हैं। इनका कहने का ये मतलब है कि कक्षा कक्ष एक ऐसा स्थान है जहाँ पर जो बच्चे हैं वे कई सारी गतिविधियाँ करते हैं, खेल कूद करते हैं, पढ़ाई करते हैं और क्या करते हैं, अपनी पेंसिलों को तेज करते हैं। आगे देखिए ज्योति क्रिश्चियन का क्या विचार है। इन्होंने कहा है कि कक्षा कक्ष समाज में स्थापित एक संस्था मानी गई है। कक्षा कक्ष में दी जाने वाली निर्देशन प्रक्रिया अध्यापक द्वारा स्वीकृत महत्वपूर्ण व्यवहारों के द्वारा छात्रों के मस्तिष्क को परिष्कृत करने के उद्देश्य को पूरा करती है। आगे देखिए फिलिप जॉनसन का क्या विचार है। इन्होंने कहा है Classroom एक ऐसा स्थान है जहां पर छात्र अपने जीवन निर्माण काल का सबसे ज़्यादा यानी कि अधिकतर समय व्यतीत करता है। यह वह स्थान भी है जहां परीक्षण असफल और सफल होते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि बच्चा अगर क्लास में है तो वो सफल ही होगा, वह असफल भी हो सकता है।
तो ये बात इन्होंने कही है। मन बहलाने की बातें पूरी होती हैं, जहाँ नई अंतर्दृष्टि मिलती है और कौशल हमें प्राप्त किए होते हैं। किंतु यह वह स्थान भी है जहाँ पर छात्र बैठे और सुनते हैं, बैठते हैं, सुनते हैं, प्रतीक्षा करते हैं अपने गुरुदेव का, अपने टीचर का, और देखते हैं, अपने हाथ खड़े करते हैं, परीक्षा पास करते हैं, पंक्तिबद्ध खड़े होते हैं और अपनी पेंसिलों को तेज करते हैं। तो ये एक ऐसा स्थान है जहाँ पर बच्चे कई सारी गतिविधियाँ करते हैं, परीक्षा देते हैं, परीक्षा को पास भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें कहना है किसका, फिलिप जैक्सन का। तो I hope अब आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि कक्षा कक्ष क्या है, Classroom क्या है। वैसे तो आप सभी बचपन से Classroom में ही जाकर पढ़ रहे हो, आपको पता है कि Classroom क्या है, लेकिन जब आपको लिखना होता है, कहीं पर आपको डिफाइन करना है किसी चीज़ को, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा पढ़ना होता है। तो चलिए ये आपने जान लिया। अब हम जानेंगे कि कक्षा कक्ष प्रबंधन का क्या अर्थ है, यानी कि Meaning of Classroom management क्या होता है। तो देखिए पहले हम जानेंगे इसका अवधारणात्मक अर्थ क्या है, कॉन्सेप्चुअल मीनिंग। देखिए अवधारणात्मक दृष्टिकोण से कक्षा कक्ष प्रबंधन को देखने में व्यक्ति प्रबंधन के प्रति हाल के कुछ उपागम पहचानता है, जैसे कि उद्देश्यों द्वारा प्रबंधन, व्यवहार में सुधार, व्यवहार में सुधार सकारात्मक भी हो सकता है और नकारात्मक भी हो सकता है, कार्य संबंधी, कार्य व्यवहार संबंधी विश्लेषण और आकस्मिकता प्रबंधन। ये इसका कॉन्सेप्चुअल मीनिंग हो गया। अब जानेंगे क्रियात्मक मीनिंग क्या है, यानी कि क्रियात्मक अर्थ के बारे में। तो अध्यापक छात्र संबंध के माध्यम से अधिगम को प्रेरित करने के लिए कक्षा कक्ष में क्रियाओं और कार्यकलापों की व्यवस्था का प्रबंधन करता है। कक्षा कक्ष की क्रियाओं का प्रबंधन करने के लिए अध्यापक और छात्र मूलभूत घटक होते हैं। तो देखिए जो कक्षा कक्ष प्रबंधन है, यानी कि Classroom का मैनेजमेंट ही क्या है, कक्षा कक्ष प्रबंधन है। जो भी चीज़ें हम मैनेज करते हैं, शिक्षक और छात्र मिलकर कक्षा को मैनेज कैसे करते हैं, क्या-क्या सामग्री उपलब्ध करवाते हैं, किस प्रकार से उसमें शिक्षण कार्य हो रहा है, तो कक्षा के अंदर जितनी भी सामग्री हैं, जितने भी मैनेजमेंट हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, कक्षा कक्ष प्रबंधन। तो ये बहुत ही सिंपल सा है, बस आपको सिर्फ पढ़ने की ज़रूरत है। आप इसको आसानी से अपने शब्दों में एग्जाम में बहुत अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं, बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। तो देखिए आगे जानिए कि इसकी परिभाषा क्या है कि परिभाषा यहाँ पर जॉनसन एवं ब्रुक्स के विचार में कही गई है कि कक्षा कक्ष प्रबंधन एक संगठनात्मक कार्य प्रणाली है जिसमें विविध प्रकार के वातावरण में कार्य किए जाते हैं, जिनके परिणाम स्वरूप मन में कुछ विशेष मूल्य विकसित होते हैं, जैसे कि मनुष्य के लिए आदर, व्यक्तिगत निष्ठा, आत्मनिर्देशन और सामूहिक संयोजन। तो इस प्रकार के कुछ मूल्य हमारे अंदर विकसित होते हैं, ये कहना है जॉनसन एवं ब्रुक्स का।
ये परिभाषा हो जाती है कक्षा कक्ष प्रबंधन की। अब आगे देखिए कि कक्षा कक्ष प्रबंधन के अर्थों में अध्यापक विभिन्न कार्य करते हैं, जैसे कि योजना बनाते हैं कक्षा के लिए, व्यवस्था करते हैं, ब्लैक बोर्ड की व्यवस्था करते हैं, चौक की व्यवस्था करते हैं, बच्चों के बैठने की व्यवस्था करते हैं, समन्वित करते हैं, निर्देशित करते हैं, निर्देश भी देते हैं, नियंत्रित भी करते हैं और व्यवहार का आदान प्रदान भी करते हैं। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं कक्षा कक्ष प्रबंधन में, जिसमें अध्यापक और छात्र मिल करके ये काम करते हैं। अब देखिए आगे हम जानेंगे कक्षा कक्ष प्रबंधन के कुछ आयाम के बारे में, यानी कि डायमेंशंस ऑफ क्लासरूम। तो इसके चार आयाम माने गए हैं। पहला क्या है? मनोभौतिक आयाम, सामाजिक और सांस्कृतिक आयाम, भौतिक आयाम और नैतिक आयाम। तो इन चारों आयामों को हम बहुत ही डिटेल में यहाँ पर एक एक करके कवर करेंगे। देखिए पहला मनोवैज्ञानिक आयाम क्या है? तो विद्यालय के कक्षा कक्ष प्रबंधन में अभिप्रेरणा का प्रमुख स्थान रहा है। अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन अधिगम का हृदय मानी जाती है। अगर आपके अंदर अभिप्रेरणा है, आप अभिप्रेरित हो चुके हैं, तब जो अधिगम है आपका यानी कि सीखना, अधिगम को सीखना भी कहते हैं। तो अगर आप प्रेरित हैं, अभिप्रेरित हैं, तो आप बेहतर सीख सकेंगे। तो इसलिए क्या कहा गया है कि अभिप्रेरणा अधिगम का हृदय होती है। जहाँ अभिप्रेरणा होगी, जहाँ मोटिवेशन होगा, वहाँ अधिगम भी होगा। अभिप्रेरणा के अभाव में अधिगम अर्जित नहीं किया जा सकता। अगर आप किसी चीज़ के लिए प्रेरित नहीं हैं पढ़ने के लिए, तब आप सीख नहीं सकते। किसी भी चीज़ को आप कितना भी रट लीजिए, आपका जो अधिगम है, जो आपका ज्ञान है, वो आपके अंदर जाएगा ही नहीं, आपको समझ में ही नहीं आएगा अगर आप प्रेरित नहीं हैं। अध्यापक शाब्दिक और गैर शाब्दिक यानी कि क्रियाओं के द्वारा ढंग से अपने छात्रों को अभिप्रेरित करता है। उसके द्वारा वांछनीय व्यवहार का पुनर्बलन किया जाता है। वह छात्रों की आकांक्षा का स्तर ऊपर उठाता है। कक्षा कक्ष प्रबंधन में अध्यापक के सम्मिलन से छात्रों की सहभागिता को प्रोत्साहन मिलता है। छात्रों की सहभागिता और अधिगम में मनोवैज्ञानिक आयाम की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इससे प्रबंधकीय कार्यों में काफ़ी सुगमता आती है और सरलता आती है। ये होता है मनोवैज्ञानिक आयाम यानी कि साइकोलॉजिकल डायमेंशन। अब अगला क्या है? सामाजिक और सांस्कृतिक आयाम क्या है, यानी कि सोशल एंड कल्चरल डायमेंशन क्या है। तो देखिए सामाजिक और सांस्कृतिक आयामों का विद्यालय में कक्षा कक्ष प्रबंधन में काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। कक्षा कक्ष यानी कि क्लासरूम तथा समाज का लघु रूप होता है, एक बड़ा रूप माना जाता है। कक्षा कक्ष के वांछनीय सामाजिक और सांस्कृतिक वातावरण के माध्यम से उसमें नए समाज को आकार प्रदान किया जाता है।
कक्षा कक्ष प्रबंधन में सामाजिक और सांस्कृतिक वातावरण का संबंध शामिल होता है, जो कि यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए कौन कौन से वातावरण हैं, अध्यापकों का, अध्यापकों में संबंध कैसा है, छात्रों में संबंध, अध्यापक और छात्र का संबंध आपस में, और अध्यापक एवं संस्थान के मुखिया के बीच का संबंध। तो ये कुछ यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए हैं, आप इनको देखिएगा। अगला क्या है, भौतिक आयाम या वातावरण। तो देखिए ये क्या है कि भौतिक आयाम कक्षा कक्ष शैक्षिक संस्थान की एक कार्यात्मक इकाई मानी गई है। संस्था का संस्थापक या प्रबंधक स्थान स्थल के संबंध में निर्णय लेता है और भवन, मैदान तथा Classroom की रूपरेखा तैयार करता है। बैठने की व्यवस्था, प्रकाश और वायु की व्यवस्था, श्यामपट्ट और सुविधाएं कक्षा कक्ष प्रबंधन के लिए महत्वपूर्ण विषय होते हैं। प्रबंधन के रूप में अध्यापक को कक्षा कक्ष के भौतिक वातावरण की इन सुविधाओं की जांच करनी होती है कि इसका Classroom किस प्रकार का है, उसमें हवा का प्रबंध हो रहा है या फिर मतलब जो Classroom होता है उसमें चारों तरफ आप देखिए कि खिड़कियां लगी होती हैं, बाकायदा हवादार कमरा होता है और उसमें जो भी ज़रूरतें होती हैं वह अध्यापक पूरी करता है, जिन्हें अधिगम के लिए अनुकूल बनाना बनाया जाता है। अगला है नैतिक आयाम यानी कि एथिकल डायमेंशन। तो एक अध्यापक छात्रों हेतु एक आदर्श यानी कि आइडियल की भूमिका के रूप में होता है। कक्षा कक्ष प्रबंधन का नैतिक आयाम छात्रों की भावनाओं, अभिवृत्तियों और नैतिक मूल्यों के पहलू से संबंधित है। अध्यापक कक्षा का नेता और छात्रों के लिए मुखिया माना गया है। उसे अध्यापक की तरह दिखना और व्यवहार करना चाहिए। किसको? छात्रों को। उसे कक्षा कक्ष की सन्निहितता और आचरण का पालन करना चाहिए। सॉरी, यहाँ पर अध्यापक के बारे में दिया गया है कि अध्यापक जो है वो दिखने में अध्यापक की तरह ही लगे और उसका व्यवहार एक अध्यापक के जैसे होना चाहिए। तो आगे देखिए कि जो मूल्य पर आधारित होता है, यानी कि जो आचरण का पालन ऐसा करना चाहिए जो कि हमारे मूल्यों पर आधारित हो। तो देखिए इन आयामों के बारे में अब हमने कंप्लीट किया है। चार आयाम थे, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक और सांस्कृतिक, भौतिक और नैतिक। ये चार आयाम हमने बहुत ही अच्छे से डिटेल में पढ़ा है। अब आगे जानेंगे कक्षा कक्ष प्रबंधन के प्रकार एवं नीतियों के बारे में। तो देखिए नीतियाँ क्या हैं। पहली नीति है कि स्वास्थ्य परंपराएं। स्वास्थ्य परंपराओं का कक्षीय प्रबंधन में विशेष महत्व रहा है। अध्यापक को कक्षा में स्वास्थ्य परंपराओं का विकास भी करना चाहिए। उसे विद्यार्थियों को अपनी भूमिका उत्तरदायित्वपूर्ण निभाने से ढंग से निभाने के लिए उत्साहित करना है। इससे विद्यार्थियों में अच्छी आदतें आएंगी और अच्छे दृष्टिकोण विकसित होते हैं।
इससे संस्था में स्वास्थ्य सामाजिक जीवन का विकास होता है। इससे विद्यार्थियों में स्व अनुशासन की भूमिका भी आती है, जो कि स्कूल अधिकारियों के प्रति आदर, स्वप्रगति, नियमितता के प्रति निष्ठा, कर्तव्य पालन में उत्साह और अच्छे आचरण के विकास को सुनिश्चित बनाती है। तो ये हैं स्वास्थ्य परंपरा यानी कि हेल्दी ट्रेडिशंस। अब अगला है लय यानी कि रिदम क्या है। तो रिदम प्रकार्यों में लय की भूमिका बहुत ही आवश्यक है। प्रत्येक क्रिया में एक लय होनी चाहिए जिससे कार्यों के क्रम को सहजता मिल सके। लय के लिए नित्यचर्या का होना अति आवश्यक है, यानी कि हर जो कोई भी कार्य हो विद्यालय का, कक्षा का, एक लय में होना चाहिए, लयबद्ध तरीके से होना चाहिए। इससे विद्यार्थियों को आगे आने वाली क्रिया का पता चलता है, इसलिए वे सुरक्षित अनुभव करते हैं। क्रियाओं के जिस क्रम की पहले से घोषणा की गई हो उसका पालन होना चाहिए। यही क्या है, यही लय है कि किसी चीज़ को क्रम से रखा जाए और क्रम से उसका पालन किया जाए, वही लय है। आगे देखिए, जिस कक्षा में नित्यचर्या की उपेक्षा की जाती है और क्रिया के क्रम का अनुसरण नहीं किया जाता, वहाँ असंतोष और अनुशासनहीनता उत्पन्न हो जाती है और विद्यार्थी क्या है, वो असुरक्षित महसूस करते हैं। ये होता है लय यानी कि रिदम। अगला है अध्यापक के व्यवहार कैसा होना चाहिए। तो कक्षा कक्ष प्रबंधन में अध्यापक का व्यवहार अत्यंत प्रभावी होता है। अध्यापक का शाब्दिक एवं अशाब्दिक व्यवहार विद्यार्थियों के व्यवहार पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। अध्यापक का ऊंचा चरित्र, उसकी नैतिकता, जागरूकता, उसका साहस, धैर्य और स्नेहशीलता एवं विनम्रता, बच्चों के प्रति शिक्षक का प्यार कैसा है, उसका विनोद प्रियता कैसी है, उसका आशावादी एवं लोकतांत्रिक दृष्टिकोण कैसा है, विवेक, न्यायप्रियता एवं निष्पक्षता, उसकी साधन संपन्नता संपन्नता एवं मौलिकता, उसका विश्वास एवं श्रम, उसका सामाजिक एवं संवेगात्मक स्वास्थ्य, विद्वता और अपने विषय में उसकी प्रवीणता, इन सब चीज़ों की उपयोगी शिक्षण विधियां तथा शिक्षण सूत्रों एवं साधनों का प्रभावशाली प्रयोग से ये सब विद्यार्थियों के व्यवहार पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। तो देखिए, इतने सारे गुण होने चाहिए एक अध्यापक के अंतर्गत। कैसा व्यवहार होना चाहिए, उसका पहनावा कैसा होना चाहिए, हर एक चीज़ होनी चाहिए एक अध्यापक के अंदर। अगला है विद्यार्थियों की सहभागिता यानी कि पीपल्स पार्टिसिपेशन क्या है। तो अध्यापक कक्षा कक्ष प्रबंधन के कार्यों में विद्यार्थियों का पार्टिसिपेट होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि विद्यार्थियों का सहयोग भी ज़रूरी है। अध्यापक को चाहिए कि वह विद्यार्थियों को दैनिक क्रियाओं एवं पाठ्य सहायक क्रियाओं में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करें।
विद्यार्थियों को उन क्रियाओं में भाग लेने के लिए प्रेरित करना चाहिए जिनमें उनकी रुचि हो और उनकी योग्यता एवं अनुभव के अनुरूप हो। इसमें विचार विमर्श, वाद विवाद, भाषण, कविता पाठ, समाचार पत्र पढ़ना, स्कूल की सजावटें, फैंसी ड्रेस, पुष्प पुष्प उत्सव, नाटक, प्रदर्शनी, भ्रमण, प्रातःकालीन सभाएं, सामूहिक प्रार्थना, महापुरुषों की जयंतियां और अन्य महत्वपूर्ण दिवस मनाना, समाज सेवा का कार्य करना, समाज भलाई की क्रियाएं करना, वैज्ञानिक एवं उत्पादक क्रियाएं, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। अगर आप ये सारे यहाँ पर कार्य करते हैं स्कूल में अध्यापक के थ्रू, तब क्या होता है कि आप विद्यार्थियों का सहयोग भी प्राप्त करते हैं। आगे है सक्रिय सहभागिता। तो कक्षा कक्ष प्रबंधन में विद्यार्थी जब किसी क्रिया में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं तो वे कुछ बेहतर करके दिखाते हैं। जब उनका मन होगा, अंदर से वे सक्रिय होंगे, तभी वे कुछ बेहतर कर सकते हैं। अध्यापक को अपना पाठ विद्यार्थियों की सक्रिय सहभाग सहभागिता की सहायता से विकसित करना चाहिए। विद्यार्थियों को विभिन्न क्रियाओं में सक्रिय भाग लेने के अवसर प्रदान करने चाहिए। अगला है सहयोग। कक्षा कक्ष प्रबंधन के कार्यों में सहयोग की भूमिका अति महत्वपूर्ण है। अध्यापक को विद्यार्थियों में सहयोग की भावना को भी विकसित करनी चाहिए। इससे कक्षा में बेहतर अनुशासन रहता है और बेहतर समझदारी का वातावरण भी कक्षा में स्थापित होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है और अपने एग्ज़ाम में लिखना भी है। तो दोस्तों आप इसको एक से दो बार ज़रूर देखिएगा और आई होप आप नोट्स बना रहे होंगे। अगर आप नोट्स बनाते हैं किसी चीज़ के लिए, खुद से लिखते हैं, तो आपको वो चीज़ आधी आपको ऐसे ही याद हो जाती है। तो आप ज़रूर से कि किसी भी चीज़ को पढ़ें, कोई भी टॉपिक पढ़ें, आप उसका नोट्स ज़रूर बनाएं, लिखें ज़रूर। अगर आप लिख कर किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो आपको वो चीज़ें बहुत अच्छे से याद हो जाती हैं। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास। आई होप आपको आज की क्लास बहुत अच्छे से समझ आई होगी। अगर क्लास समझ आई तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और अगर चैनल पर नए हैं अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे आने वाली जो क्लासेस होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी और आपका एक भी टॉपिक जो है वो मिस नहीं हो पाएगा। आपके सारे टॉपिक यहाँ पर कंप्लीट करवाए जाएंगे। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।